नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ओनली पीसीएस पे। देखिए, खुशखबरी है, जिन लोगों ने यूपी पीसीएस प्री 2019 15 दिसंबर को दिया था और उसमें जो वैकेंसी थी वो बहुत कम थी उस समय 300 के लगभग पद थे। अब सुनने में आ रहा है कि ये पद बढ़ चुके हैं 500 के प्लस हो चुके हैं 500 से साढ़े पाँच सौ के बीच में ये पद हो चुके हैं। ठीक है, अब पदों की संख्या में वृद्धि हो गई। अब देखते हैं इसका कट ऑफ पे कितना असर पड़ेगा। पहले हम थोड़ा सा पुराना विश्लेषण कर लेते हैं कि कैसे क्या मैटर है इसका। जो लोग नए हैं, जिन्होंने अभी चैनल से नहीं जुड़े हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नीचे रेड बटन को दबा के, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए। देखिए, ये कट ऑफ की एक्सपेक्टेड है, ये जा सकती है, ज़रूरी नहीं है कि यही जाएगी। इसके कुछ फैक्ट हैं, रीजंस हैं, उसका हम उसकी चर्चा करते हैं, उसके बाद कट ऑफ पे आते हैं। तो देखिए, साढ़े पाँच सौ पदों का मतलब है कि प्री में इनको पास कराना पड़ेगा लगभग आठ हज़ार के समथिंग स्टूडेंट पास होंगे, जहां पहले चार हज़ार के समथिंग हो रहे थे पास, अब वहां पे ये संख्या लगभग डबल के समथिंग हो चुकी है, इतने अभ्यर्थी पास होंगे। और अब दूसरा रीज़न कि यहाँ पे अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ गई। दूसरा रीज़न ये है कि पेपर का लेवल टफ था, मॉडरेट से डिफ़िकल्ट आप बोल सकते हो कि पेपर का लेवल था, पेपर का लेवल काफ़ी उच्च था। और उच्च क्यों था? देखिए, यूपीएससी के सदस्यों के द्वारा बनवाया गया था ये पेपर, और लेवल भी आपने देखा होगा पुराने प्रश्नों का जो रिपीटेशन था वो भी बहुत कम प्रश्न थे। जैसे कि अपेक्षा की जाए 2018 से कंपैरिजन करोगे आप तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चन, 70 से 75 क्वेश्चन तो रिपीटेड थे, ये इसमें आपको देखने को बहुत कम मिले होंगे। ठीक है, अब यूपीएससी के सदस्यों ने पेपर बनाया है तो पेपर में बहुत लेंदी पेपर भी था, जहां तक कि लोगों ने पूरा पेपर भी अटेम्प्ट नहीं कर पाया है लेंदी पेपर होने के कारण, क्योंकि यूपीएससी में आईएएस में प्रश्नों की संख्या 100 रहती है तो वहाँ भी टफ हो जाता है। और यहाँ तो आपको पता है कि प्रश्नों की संख्या 150 थी, यानी 150 प्रश्न थे, तो इसका भी इफेक्ट काफ़ी पड़ रहा है। और बात करें, देखिए आईएएस की कट ऑफ की बात करें तो आईएएस में कट ऑफ आपको पता है 50 से लेके 55 परसेंट तक रहता है। अब लेवल वही है, आपको पता है कि बावन तिरपन परसेंट लगभग रहता है आईएएस का कट ऑफ। तो इसमें अब देखिए सेम फैक्टर हैं, बाकी इस बार लेवल भी अच्छा है, आईएएस के लेवल पे, पे पेपर को बोल सकते हो, उससे 21 तो नहीं है, उससे कमी है, मतलब 80 परसेंट उससे पेपर मिल रहा था। अब बात करें इसके कट ऑफ की, तो इसके हिसाब से अगर जाएंगे आप, बाकी नेगेटिव मार्किंग भी सेम है, तो आपको पता है कि 80 के समथिंग आपका इसके हिसाब से हो जाना चाहिए, जिनके प्रश्न 80 बन रहे थे इसके हिसाब से उनका हो जाना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे और भी कुछ फैक्टर हैं जो कि सी सेट भी यहाँ पे इफेक्ट डाल रहा है, सी सेट भी यहाँ पे इफेक्ट डालेगा तो उसका भी यहाँ पे इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो आ, कई सारे मुद्दे ऐसे उठे हैं। और जो लोग पुराने विद्यार्थी थे 2018 में जो मेंस दे चुके हैं, जिनका 100 प्लस स्कोर बन रहा था, अब वो पिचासी से 90 के बीच में आ गए।
कितने आ गए वो पिचासी से नब्बे के बीच में, और इससे भी नीचे पहुँच गए बहुत से लोग तो। तो अब सोचिए कि जिनका नब्बे प्लस था अब वो लोग इतना आ रहे हैं, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं पेपर पेपर का लेवल टफ था ही। और जो नए एंट्री होंगी इस बार वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी आपको, जो कि रटने वाली चीज़ें इसमें नहीं थी। अब ये बात हो गई। अब बात करते हैं हम आ, सीधे cut off पे आते हैं। अब क्या इसका cut off इफेक्ट हो सकता है? तो देखिए cut off जहाँ तक बात है कि cut off का लगभग कितनी जाएगी, इसका प्रेडिक्शन इन्हीं आधारों को लेके किया जा रहा है। तो देखिए cut off जहाँ तक है आपकी 85 से लेके ये 88 के समथिंग रह सकती है cut off आपकी। इसके बीच में अगर आपके बन रहे हैं या 88 प्लस बन रहे हैं तो आपको आपका हो जाना चाहिए जहाँ तक है। तो आप पूरी तैयारी मेंस की कर सकते हैं इसके बाद। तो आपकी cut off की जो है 85 से लेके 88 समथिंग आपकी cut off जाएगी। इतने क्वेश्चन आपके सही हैं, नंबर नहीं है, इतने क्वेश्चन आपके सही जा रहे हैं नेगेटिव मार्किंग हटाने के बाद, और आप सी सेट में पास हैं, यानी 33 क्वेश्चन उसमें सही हैं, 33 से ज़्यादा, तो आप मेंस की तैयारी कर सकते हैं। तो ये वीडियो है आपके लिए। तो ये नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के लिए। Thank you, thank you so much.